स्वागत आपका मेरे य्टूब चैनल मुनिया की कहानी में फ्रेंस आज के हमारी कहानी महात्मा गोत्म बुद्ध से जुड़ी है परमात्मा कैसे दिखते हैं, आत्मा कैसी होती है, मरने के बाद लोग कहा जाते हैं इसी से जुड़ी कहानी है फ्रेंज आप चाहे जितने अच्छे सब्द पढ़ ले, सुन ले या बोल ले, ये सब्द तब तक आपका भला नहीं करेंगे, जब तक आप इने अपने जीवन में उप्योग में नहीं लाते, तो चलिए फ्रेंज शुरू करते हैं अपनी कहानी लोगों से बातचीत का सिलसला शुरू हुआ, एक जिग्यासु ने गौतम बुद्ध से सवाल पूछा, आपने अब तक आत्मा के बारे में कुछ भी नहीं बताया, कृपिया में बताईए क्या आत्मा होती है, ये सवाल सुनकर गौतम बुद्ध चुप हो गए, उन्होंने आ कई बार गौतम बुद्ध से प्रश्न पूछे थे जैसे कि मरने के बाद आत्मा कहां जाती है, स्वार्वी कैसा होता है, पर मात्मा कैसे दिखते हैं, इत्यादी, तब वे चुप रहते थे और वे कहते तदागत ने इस बात को अव्यक्त रखा है, इस बार भी गौतम बु आखे खोली और वहां उपस्थित सभी लोगों को संभोधित करते हुए कहा, यदि किसी इंसान को तीर लगी हो, तो पूछेगा कि तीर चलाने वाला कौन था, किस कमान से उसे चलाया गया था, तीर किस धादुका बना हुआ था, तीर पर कौन से जहर लगा हुआ था, इस जहर से कितनी जल्दी मृत्यू होती है, पहले यह जानकारी लाओ, फिर तीर निकालो, नहीं, पहले तीर निकालने का प्रयास करना चाहिए, बाद में उसकी बातों पर सोचा जा सकता है, पहले दुख से मुप्त हो जाएं, फिर बुद्ध विकास की बाते करें, यह बात महां उपस्तित लोगों को गौतम बुद्ध की बात समझ में आई, ऐसी बातों में समय गवाने से पहले दुख से मुप्ती पाने का प्रयास करना चाहिए, एक बार जंगल में यात्रा करते वक्त इसी बात को समझाने के लिए, गौतम बुद्ध ने जमीन पर पड़े इस जंगल के पेड़ों पर हैं, मैंने आप सभी को इतना ही ग्यान दिया जितना आवश्यक है, जितना मेरे मुठी में है, इससे ज़्यादा ग्यान मेरे पास है, लेकिन आपकी मुक्ती के लिए जरूरी नहीं है, आप केवल इनी सी दांतों पर काम करो और दुख से मुक्त हो जाओ, बेकार की बुद्धि बिलाश में न उल्चों और समय का सदुप्यों करो, यही ग्यान आपको मुक्त कराएगा, इस प्रकार भगवान बुद्ध ने पहला बोध अपने पांच साथियों को दिया, और उसके बाद वे चारों अपने साथियों के साथ सत्प्रसार म निकलते हैं, फ्रेंग्स महात्मा गौत्म बुद्धि की प्रेणा दायक कहान यही पर समाप्त होती है, आपको कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएए, धन्यूंट